हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल DesiTadka में। आज हम बनाने वाले हैं चिकन, वो भी बहुत ही लजीज और स्वादिष्ट। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। हमने वन के जी फ्रेश चिकन ले लिया है, इसको धो करके साफ़ कर लेते हैं। और साथ ही हमने ले लिए दोस्तों हरी मिर्ची, प्याज, लहसुन और टमाटर। तो इन सभी को हम बारीक करके काट लेते हैं। ये हमने हरी मिर्च को बारीक काट लिया है। अब प्याज हम बारीक काट लेंगे। इन सभी को दोस्तों हमें बारीक काट लेना है। अब टमाटर की भी हम कटिंग कर लेते हैं। तो इस प्रकार से हम टमाटर को भी बारीक काट लिए हैं। अब दोस्तों हमने कढ़ाई गरम करी है और इसके अंदर जाएगा हमारा बटर। ये मक्खन हमने कढ़ाई में डाल दिया है। इससे जो हमारा चिकन है काफ़ी स्वादिष्ट बनेगा। ये जीरा हमने डाल दिया है, जीरे को हम भूनेंगे। प्याज हमने डाल दिए हैं। प्याज को अब हम सुनहरा फ्राई होने तक पकाएंगे। हरी मिर्ची हमने डाल दी है और ये जो हमारा लहसुन और अदरक का जो पेस्ट है वो हम इसके अंदर डाल देते हैं। तो दोस्तों हमने ये अदरक लहसुन का पेस्ट इसके अंदर डाल दिया है। अब हम डाल रहे हैं इसके अंदर पिसा हुआ धनिया, नमक अपने स्वाद के अनुसार आप डाल सकते हैं। और ये हमने डाल दिया है दोस्तों लाल मिर्च और साथ में एक चम्मच हम इसमें हल्दी भी डाल देते हैं। इसको अच्छे से कर देंगे मिक्स। और अब हमारे ये जो टमाटर हैं वो जाएंगे इसके अंदर और अब हम टमाटर को मिक्स करके पकाएंगे। अब ये देगी मिर्च दोस्तों हम इसके अंदर डाल देंगे, जिससे हमारा जो ग्रेवी का कलर है वो काफ़ी अच्छा रहेगा। तो ये हमने देगी मिर्च इसके अंदर डाल दी है। ये जो चिकन मसाला है हमारा वो हमने डाल दिया। तो ये जो साबुत लहसुन है दोस्तों, ये आप अपनी इच्छा के अनुसार डाल सकते हैं। ये हमने पानी इसके अंदर डाल दिया है ताकि हमारी जो ग्रेवी है वो तैयार हो जाए।
अब ये चिकन जो है दोस्तों, इसका पानी निकाल कर हम कुकर में से उस चिकन को उसके ग्रेवी में डाल देंगे। तो ये चिकन दोस्तों हमने उबाला हुआ डाल दिया है और चिकन को पहले हमने दोस्तों उबाल लिया था कुकर में ताकि ये अच्छे से पक जाए। और ये एम डी एच जो गरम मसाला है हमारा वो हमने इसके अंदर डाल दिया ताकि हमारा टेस्ट जो है वो अच्छा रहे। तो दोस्तों ये आप चिकन देख रहे हैं, उसमें उबाल आ गया है। ढक करके हमें पकाना था इसको और ये हमारा उबाल आ रहा है। तो चिकन तो हमारा जो है वो बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब हम दोस्तों इसके अंदर अपने इच्छा के अनुसार दही डाल सकते हैं जिससे हमारी जो ग्रेवी है वो थोड़ी अच्छी बन जाए। तो हमने दोस्तों इसके अंदर थोड़ा दही ऐड कर दिया है ताकि हमारी जो ग्रेवी है वो थोड़ी टाइट हो जाए। और अब जो दोस्तों हमारा चिकन है वो बन करके लगभग तैयार हो चुका है। दही को अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। अब दोस्तों हमें हरा धनिया डालकर हम इसको सर्व कर सकते हैं। तो हम हरे धनिया को बारीक काट लेते हैं। तो ये धनिया हमने दोस्तों काट लिया है बारीक और अब हम इसको चिकन के अंदर डाल देंगे। आप भी इस देसी तरीके से चिकन को ट्राई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। हमें आपके लाइक करने से, शेयर करने से हमें मोटिवेशन मिलता है ताकि हम नई नई वीडियो आपके लिए लेकर के आ सकें। तो दोस्तों अब हमने थोड़ा सा बटर इसमें ऐड कर दिया है। चिकन हमारा बिल्कुल रेडी है। आप अब इसको सर्व कर सकते हैं और इसी देसी तरीके से आप अपने घर पर भी ट्राई कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर बताना।